सब्सक्राइब कीजिए Easy Tech master चैनल और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Easy Tech master. आज हम बात करेंगे नए एक एजुकेशनल टॉपिक के बारे में जिसका नाम है मिशन विद्या। आप ये वीडियो में देखेंगे कि इसमें हमको कैसे लॉगिन होना है और अपने बच्चों के मार्क्स मार्क्स की एंट्री किस तरह से करनी है। तो ज़्यादा जानकारी के देखते रहिए मेरा ये पूरा वीडियो और मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे Mission Vidya dot Gunotsav dot O R G नाम की साइट खोल रखी है। आप जब खोलेंगे तो आपको ऐसा मेनू दिखाई देगा। उस पर यहाँ पे कुछ सूचनाएँ लिखी गई है कि बाय डिफ़ॉल्ट आपकी शाला का लॉगिन है वो आपका शाला का डाइस कोड और पासवर्ड है वो S S A at the rate शाला का डाइस कोड रहेगा। जब आप यहाँ पे ऊपर दिखाई जाने वाले तीन डॉट्स बटन पे उसको क्लिक करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ आ रहा है लॉगिन, तो जब आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपको पहले वहीं डालना है। आप पहले आप डालेंगे अपनी शाला का कोड और उसके बाद पासवर्ड में लिखना है S S A dot sorry at the rate फिर से अपनी शाला का डाइस कोड। और उसके बाद आपको यहाँ पे ऐसा विंडो दिखाई देगा, उसमें लिखा होगा चेंज पासवर्ड, जिसमें पहला है करंट पासवर्ड, फिर न्यू पासवर्ड, फिर कंफर्म न्यू पासवर्ड। यहाँ पे आपको S S A at the rate अपनी शाला का कोड ऐड करना है। उसके बाद आपको जो नया पासवर्ड बनाना है वो यहाँ पे डाल देना है। दूसरी बार वही फिर से यहाँ पे डालना है और चेंज पासवर्ड बटन पे क्लिक कर देना है, तो आपका पासवर्ड है वो नया जनरेट हो जाए। उसके बाद आपको यहाँ से जो डैशबोर्ड दिखाई देगा उस पे जाना है। उस पे आप जाएंगे तो आपको एक ऐसा मेनू दिखाई देगा जिसमें तीनों स्टैंडर्ड्स की संख्या और सब डिटेल दिखाई देगी।
और यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं change menu sorry change password menu और लॉगआउट मेनू है। और जो नोटिफिकेशन मेनू है वो यहाँ पे है। उसके अलावा साइड मेनू में आप देख सकते हैं student and student mark entry नामक दो अलग अलग ऑप्शन मेनू है और नीचे रिपोर्ट्स कार्ड है। आपको पहले देखना है स्टूडेंट में। स्टूडेंट में जाके हमें स्टैंडर्ड सिलेक्ट करके क्लास सिलेक्ट करना है और उसके बाद सर्च ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी स्कूल की जो बच्चों की संख्या है वो नीचे दिखाई देगी। आपको वो चेक कर लेना है सही तरह से है कि नहीं। ऐसे ही तीनों स्टैंडर्ड्स के बच्चों को पहले चेक कर लेते हैं हम। उसके बाद जब ये आपकी प्रोसेस ख़त्म हो जाए तो आपको स्टूडेंट मार्क एंट्री मेनू में जाना है और हमको जैसे बताया गया है कि हमको पहले बच्चों की टेस्ट लेनी है और उसके जो नए मार्क्स आएँगे वो हमको एक्स टू मेनू में एंट्री करना है। तो पहले यहाँ पे जैसे दिखाई दे रहा है स्टैंडर्ड सिलेक्ट कर लेना, क्लास सिलेक्ट कर लेना, फिर तीनों ऑप्शन अलग अलग है, रीडिंग, राइटिंग एंड मैथ्स, पहले रीडिंग पे और उसके बाद यहाँ पे नेम वाइज मार्क है, आपको देख लेना है कि सभी मार्क्स है वो अच्छी तरह से है कि नहीं।
मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।
आप नीचे देखेंगे तो इस तरह से नया मेनू खुलेगा जिसमें नेम एक्स वन यानी गुणोत्सव एट के मार्क्स और एक्स टू जो हमको मार्क्स एंट्री करने हैं वो वो हमको इस मेनू में करने हैं। जो सभी बच्चों के मार्क्स आए हैं वो हमको यहाँ पे डाल देने हैं। उसके बाद नीचे आप देखेंगे तो नेक्स्ट का मेनू होगा, जैसे आपके बच्चों की आ, संख्या होगी उसके अनुसार जब हो जाए तो अपडेट दे देना है। मैं अभी यहाँ पे अपडेट नहीं दे रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी मार्क्स नहीं डाले हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर फिर से जाना है, यहाँ से दूसरा स्टैंड सॉरी पहले अभी यहाँ पे दूसरा सेक्शन बाकी रह गया है जो राइटिंग, उसको क्लिक कर लेना है। तो नीचे जब आप सबमिट देंगे तो नीचे उसके मार्क आ जाएँगे। तो अपनी जो टेस्ट लिए है वो फिर से यहाँ पे राइटिंग के मार्क्स ऐड कर देने हैं। उसके बाद मैथ्स के जो भी मार्क्स आए हैं वो सबमिट करके यहाँ पे उसके मार्क एंट्री कर देने हैं। ये हो जाए तो अब हमको यहाँ से दूसरा स्टैंडर्ड लेना है सेवन्थ, फिर से वही प्रोसेस करनी है, वो पूरी हो जाए तो फिर एट, फिर से वही प्रोसेस करनी है। ऐसे सभी बच्चों के मार्क्स है वो हमें एक्स टू नाम की जो कॉलम है, खास ध्यान दीजिएगा, एक्स टू नाम की जो कॉलम उसमें एंटर करने है।
जब ये हो जाए तो नीचे दिए गए अपडेट बटन पे हमको क्लिक कर देना है। ध्यान दीजिएगा, इसमें कोई भी भूल नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा होगा तो नुकसान आपके बच्चे को ही जाएगा, इसलिए ध्यान से ये एंट्री हमको पूरी करनी है। इस चरण में हमको यही काम करना है। इसके बाद अगला नया चरण आएगा एक्स थ्री, वो आएगा तो हम नया वीडियो बनाएंगे। इसके अलावा जो भी मान जानकारी है वो लगभग आपकी क्लस्टर कक्षा से आपको मिल गई होगी। उसके बाद भी आपके कोई क्वेश्चन है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप मुझे पूछ सकते हैं। इसके अलावा मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके, और बाजू में दिए गए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं जब भी नया वीडियो डालूँ तो आपको सबसे पहले खबर हो जाए। तो बस इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।